Tense chart active voice. Present indefinite tense. I eat mango, मैं आम खाता हूँ। I don't eat mango, मैं आम नहीं खाता हूँ। You eat mango, तुम आम खाते हो। You don't eat mango, तुम आम नहीं खाते हो। We eat mango, हम सब आम खाते हैं। We don't eat mango, हम सब आम नहीं खाते हैं। They eat mango, वह सब आम खाते हैं। Boys eat mango, लड़के आम खाते हैं। Girls eat mango, लड़कियाँ आम खाती हैं। They don't eat mango, वह सब आम नहीं खाते हैं। ऐसे ही आप बोल सकते हो boys don't eat mango, girls don't eat mango, यानी जितने भी प्लूरल सब्जेक्ट हैं उनके साथ हम लोग डोंट का प्रयोग करेंगे। He eats mango, वह आम खाता है। He doesn't eat mango, वह आम नहीं खाता है। रामू ईट्स मैंगो, रामू आम खाता है। यहाँ पर आपने देखा रामू या he. Ramu doesn't eat mango, Ramu आम नहीं खाता है। श्वेता ईट्स मैंगो, श्वेता आम खाती है। Shweta doesn't eat mango, Shweta आम नहीं खाती है। It eats mango, यह आम खाता है। It doesn't eat mango, यह आम नहीं खाता है। यहाँ इट का प्रयोग हम सभी लोग छोटे जानवरों के लिए करते हैं, just like dog. Dog eats mango, कुत्ता आम खाता है। Dog doesn't eat mango, कुत्ता आम नहीं खाता है। Now come to the present continuous tense. I am eating mango, मैं आम खा रहा हूँ। I am not eating mango, मैं आम नहीं खा रहा हूँ। You are eating mango, तुम आम खा रहे हो या आप आम खा रहे हो। You are not eating mango, तुम आम नहीं खा रहे हो। We are eating mango, हम सब आम खा रहे हैं। We are not eating mango, हम सब आम नहीं खा रहे हैं। They are eating mango, वह सब आम खा रहे हैं। They are not eating mango, वह सब आम नहीं खा रहे हैं। Boys are eating mango, लड़के आम खा रहे हैं। Boys are not eating mango, लड़के आम नहीं खा रहे हैं। Ramu is eating mango, Ramu आम खा रहा है। He is eating mango, वह आम खा रहा है। यहाँ चाहे रामू कहें या रामू की जगह पर आप प्रोनाउन यूज कर लें, ही कर लें। Ramu is not eating mango, Ramu आम नहीं खा रहा है। He is not eating mango, वह आम नहीं खा रहा है। Shweta is eating mango, Shweta आम खा रही है। She is eating mango, वह आम खा रही है। She is not eating mango, वह आम नहीं खा रही है। या Shweta is not eating mango, Shweta आम नहीं खा रही है। Dog is eating mango, कुत्ता आम खा रहा है। It is eating mango, यह आम खा रहा है। यानी डॉग या इट हम प्रयोग करते हैं छोटे जानवरों के लिए। Dog is not eating mango, कुत्ता आम नहीं खा रहा है। It is not eating mango, यह आम नहीं खा रहा है। Present perfect tense में आइए। I have eaten mango, मैंने आम खा लिया है या मैं आम खा चुका हूँ। I haven't eaten mango, मैंने आम नहीं खाया है या मैं आम नहीं खा चुका हूँ। You have eaten mango, तुमने आम खा लिया है या तुम आम खा चुके हो, या आपने आम खा लिया है, आप आम खा चुके हो। You haven't eaten mango, आपने आम नहीं खाया है या आप आम नहीं खा चुके हैं। We haven't we have eaten mango, हम सब ने आम खा लिया है। We haven't eaten mango, हम सबने आम नहीं खाया है।
They have eaten mango, उन सबने आम खा लिया है या वह सब आम खा चुके हैं। They haven't eaten mango, उन सबने आम नहीं खाया है। बॉयज़ हैव ईटन मैंगो, लड़कों ने आम खा लिया है। बॉयज़ हैवेंट ईटन मैंगो, लड़कों ने आम नहीं खाया है। Ramu has eaten mango, Ramu ने आम खा लिया है। He has eaten mango, उसने आम खा लिया है। यहाँ पर रामू या ही हमने लगाया है, तो आप किसी भी रामू या किसी लड़के के नाम रामू, श्यामू जो भी आप बोलना चाहते हैं उसकी जगह पर आप प्रोनाउन का प्रयोग भी कर सकते हैं, ही का प्रयोग कर सकते हैं। He has eaten mango, उसने आम खा लिया है। He hasn't eaten mango, उसने आम नहीं खाया है। Shweta has eaten mango, Shweta ने आम खा लिया है, या she has eaten mango, उसने आम खा लिया है। Shweta hasn't eaten mango, Shweta ने आम नहीं खाया है, या शी हैजेंट ईटन मैंगो, उसने आम नहीं खाया है। Present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense में क्या है? कंटिन्यूअस Tense इसके पहले आप पढ़ रहे थे I am eating mango, मैं आम खा रहा हूँ। अब अगर इसके साथ आप समय लगा देते हैं, मैं कुछ समय से आम खा रहा हूँ, मैं फिफ्टीन मिनट से काम मतलब आम खा रहा हूँ, मैं थोड़ी देर से आम खा रहा हूँ, यानी आप समय लगा देते हैं, तो ये Present Perfect Continuous Tense के अंतर्गत आता है। यहाँ पर I am eating जगह पर हो जाएगा I have I have been eating. तो क्या बोलेंगे? I have been eating mango for some time, मैं कुछ समय से आम खा रहा हूँ। You have been eating mango for some time, तुम कुछ समय से आम खा रहे हो। We have been eating mango for some time, हम सब कुछ समय से आम खा रहे हैं। They have been eating mango for some time, वह सब कुछ समय से आम खा रहे हैं। Boys have been eating mango for some time, लड़के कुछ समय से आम खा रहे हैं। Girls have been eating mango for some time, लड़कियाँ कुछ समय से आम खा रही हैं। यहाँ निगेटिव में आप हैव की जगह पर हैवेंट कर सकते हैं, I haven't been eating mango for some time बोल सकते हैं, या आप I have not been eating mango for some time भी बोल सकते हैं। He has been eating mango for some time, वह कुछ समय से आम खा रहा है। Ramu has been eating mango for some time, Ramu कुछ समय से आम खा रहा है। She has been eating mango for some time, Shweta has been eating mango for some time, यानी वह या श्वेता कुछ समय से आम खा रही है। ऐसे ही यहाँ पर आप डॉग, it चाहे जो लगा दें, चाहे डॉग बोल दें या डॉग की जगह पर प्रोनाउन आप यूज़ कर सकते हो, इट लगा सकते हो। तो it has been eating mango for some time, यानी कुत्ता या यह कुछ समय से आम खा रहा है। अब आप देखें यहाँ पर फॉर और सिंस का प्रयोग किस तरह से किया गया है। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि जब आप लोग continuous Tense में I am eating mango, मैं आम खा रहा हूँ, और आपने बोला मैं कुछ समय से आम खा रहा हूँ, तो I have been हो जाता है, I have been eating mango for some time. तो यहाँ पर फॉर कब लगाते हैं, सिंस कब लगाते हैं, थोड़ा देख लें आप। फॉर जो होता है वो पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है और सिंस जो होता है वो point of time. Period of time मतलब समय की अवधि, और पॉइंट ऑफ टाइम मतलब एक निश्चित बिंदु, निश्चित समय बता दिया जाए पर्टिकुलर, तो वो आपका पॉइंट ऑफ टाइम हो जाता है। फॉर टू इयर्स, दो साल से। अब यहाँ पर साल का नाम ले लीजिए आप, जैसे लाइक 1989 ले लिया हमने, तो यहाँ सिंस 1989 हो गया। ऐसे ही फॉर टू डेज, दो दिन से। अब दिन का नाम ले लीजिए आप, सिंस मंडे हो जाएगा। फॉर टू मंथ्स, दो महीने से। अब महीने का नाम ले लीजिए आप, since April, since May, since June, जो भी बोलना चाहें आप। फॉर सम टाइम, कुछ समय से, यहाँ पर क्लियर नहीं कितने समय से, फॉर हो जाएगा यहाँ पर। लेकिन अगर टाइम एक निश्चित बता दें आप, सिंस एट ओ क्लॉक, आठ बजे से। ऐसे ही फॉर टू आवर्स, दो घंटे से। और अगर आप टाइम देते हैं सिंस मॉर्निंग, सुबह से। फॉर अ वाइल, कुछ समय से। फॉर सम टाइम की जगह पर फॉर अ वाइल मतलब भी होता है कुछ समय से। यहाँ पर भी आप इसकी जगह पर चाहे जो यूज़ कर सकते हैं, फॉर सम टाइम चाहे यूज़ करें और चाहे फॉर अ वाइल यूज़ कर सक-, दोनों यूज़ कर सकते हैं आप लोग। और निश्चित समय के लिए क्या करेंगे, since morning, since evening. Now past indefinite tense. Past indefinite tense पढ़ाने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखिए ईट एक वर्ब है, इसकी फॉर्म है ईट, सेकेंड फॉर्म है एट, थर्ड फॉर्म है ईटन और आईएनजी फॉर्म है ईटिंग। ईट अगर हम लोग ऐसे बोल दें तो ईट मीन्स खाओ। जब आप लोग बोलते हैं अक्सर कि ईट मीन्स खाना, बट वो गलत है। ईट मीन्स खाना नहीं होता, टू ईट मीन्स खाना होता है। टी ओ टू अगर लगा देते हैं इसके पहले तो इन्फिनिटिव बन जाता है, टू ईट मीन्स खाना होता है। ईट अगर आपने कह दिया तो मतलब खाओ। एट past tense है, खाया। ईटन मतलब हो गया खा चुके हैं, अभी जस्ट हमने खा लिया है। ईटिंग मतलब खा रहे हैं। अब यहाँ पर ईटन और ईटिंग दोनों आपस में जुड़े हैं। ईटिंग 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 ईटिंग, खा रहे हैं खा रहे हैं खा रहे हैं खा रहे हैं, ईटन खा चुके। नाउ आई एट मैंगो, मैंने आम खाया या मैं आम खाता था। यू एट मैंगो, तुमने आम खाया या तुम आम खाते थे। वी एट मैंगो, हम सबने आम खाया या हम सब आम खाते थे। दे एट मैंगो, वह सब आम खाते थे या उन सबने आम खाया। बॉयज़ एट मैंगो, लड़कों ने आम खाया। ही एट मैंगो, उसने आम खाया। रामू एट मैंगो, रामू ने आम खाया। सी एट मैंगो, उसने आम खाया। श्वेता एट मैंगो, श्वेता ने आम खाया। डॉग एट मैंगो, कुत्ते ने आम खाया। इट एट मैंगो, इसने आम खाया। यहाँ पर सबके साथ बहुत ही आसान है, सबको आपको एट ही लगाना है, कोई कन्फ्यूजन नहीं यहाँ पर। निगेटिव में आ जाइए। आई डिडंट ईट मैंगो, मैंने आम नहीं खाया या मैं आम नहीं खाता था। You did, you didn't eat mango, तुमने आम नहीं खाया या तुम आम नहीं खाते थे। वी डिडंट ईट मैंगो, हम सबने आम नहीं खाया। दे डिडंट ईट मैंगो, उन, उन लोगों ने आम नहीं खाया। बॉयज़ डिडंट ईट मैंगो, लड़कों ने आम नहीं खाया। गर्ल्स डिडंट ईट मैंगो, लड़कियों ने आम नहीं खाया। ही डिडंट ईट मैंगो, उसने आम नहीं खाया। रामू डिडंट ईट मैंगो, रामू ने आम नहीं खाया।
She didn't eat mango, उसने आम नहीं खाया। श्वेता या सी या श्वेता दोनों आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर श्वेता की स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई है, S S W E T A होगा। श्वेता या सी, यानी कोई लड़का होगा तो ही बोलेंगे और कोई लड़की है तो उसकी जगह पर हम लोग शी भी यूज़ करते हैं प्रोनाउन की, के रूप में। तो शी डिडंट ईट मैंगो, उसने आम नहीं खाया। Shweta didn't eat mango, Shweta ने आम नहीं खाया। ऐसे ही डॉग या it, it didn't eat mango, इसने आम नहीं खाया। डॉग डिडंट ईट मैंगो, कुत्ते ने आम नहीं खाया। Now come to the past continuous tense. I was eating mango, मैं आम खा रहा था। You were eating mango, तुम आम खा रहे थे। We were eating mango, हम सब आम खा रहे थे। They were eating mango, वह सब आम खा रहे थे। बॉयज़ वर ईटिंग मैंगो, लड़के आम खा रहे थे। रामू या ही आप बोल सकते हैं वाज ईटिंग मैंगो, रामू या वह आम खा रहा था। श्वेता वाज ईटिंग मैंगो या शी वाज ईटिंग मैंगो, श्वेता या वह आम खा रही थी। डॉग वाज ईटिंग मैंगो, कुत्ता आम खा रहा था, या इट वाज ईटिंग मैंगो, यह आम खा रहा था। Now come to the past perfect tense. I had already eaten mango, मैंने पहले ही आम खा लिया था या मैं पहले ही आम खा चुका था। I had eaten mango before you ate, मैंने आम खा लिया था तुम्हारे खाने से पहले। यहाँ पर देखें दो घटनाएँ होती हैं, तो जो घटना पहले होती है उसके साथ हम लोग हैड थर्ड फॉर्म लगाते हैं और जो दूसरी घटना उसके बाद होती है वहाँ पर हम वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाते हैं, यानी पास्ट इंडेफिनिट लगाते हैं। चाहे निगेटिव में होगा तो डिडंट ईट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, I had eaten mango before you eat, मैंने आम खा लिया था, यानी पहले मैंने आम खाया फिर तुमने खाया। ठीक है, तो यहाँ पर जो का, जो घटना पहले हुई उसके साथ हमने क्या लगा दिया, had third form. I had eaten mango before you ate, यहाँ पर सेकंड फॉर्म हो गया। अब इसी को उल्टा कर लीजिए, I ate mango after you had eaten mango, मतलब मैंने आम खाया था तुम्हारे खाने के बाद। मैंने आम खाया था तुम्हारे खाने के बाद, यानी तुमने पहले आम खाया फिर मैंने खाया। तो तुम जो पहले घटना हुई, कौन सी पहले घटना हुई यहाँ पर, तुमने आम खाया, तो वहाँ पर जो पहले घटना होती है वहाँ हैड थर्ड फॉर्म लगाएंगे। तो यहाँ हो गया after you had eaten mango, यानी आई, और यहाँ पर, यहाँ पर I ate mango second form हो गया, ये बाद की घटना है। I ate mango after you had eaten mango, मैंने आम खाया था तुम्हारे खाने के बाद। Now you had eaten mango, तुमने आम खाया था या तुमने आम खा लिया था, तुम आम खा चुके थे। इसी तरह से वी हैड ईटन मैंगो, हम सब ने आम खाया था। दे हैड ईटन मैंगो, उन, उन लोगों ने आम खाया था। बॉयज़ हैड ईटन मैंगो, लड़कों ने आम खाया था। ही या रामू, सी या श्वेता हैड ईटन मैंगो। आप लोग इस तरह से सेंटेंस बना सकते हो।
Past perfect continuous tense. यहाँ पर फिर मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, सिंपली सेम अंतर है यहाँ पर। मैं आम खा रहा था तो आई वॉज ईटिंग मैंगो, और मैं जब बोलूँगा समय के साथ में, मैं कुछ समय से आम खा रहा था, मैं एक घंटे से आम खा रहा था, मैं सुबह से आम खा रहा था, दोपहर से आम खा रहा था, कुछ भी ऐसे बोलते हैं आप, तो क्या हो जाएगा, आई वॉज ईटिंग की जगह पर आई हैड बीन ईटिंग हो जाएगा। तो ये बन गया आपका I had been eating mango for some time, मैं कुछ समय से आम खा रहा था। अगर मैं कहता मैं दो घंटे से आम खा रहा था तो मैं बोलता I had been eating mango for two hours. मैं सुबह से आम खा रहा था, I had been eating mango since morning बोलता मैं। इसी तरह इसमें सारे में सब में हैड बीन ही लगेगा और I N G form of the verb लगेगी। You had been eating mango, we had we had been eating mango, they had been eating mango, boys, he, Ramu, she, Shweta, dog, it, सबके साथ हम लोग हैड बीन ईटिंग मैंगो प्रयोग करेंगे। फॉर सम टाइम, कुछ समय से, फॉर टू आवर्स, जो भी बोलना हो आपको। Now future indefinite tense. Future indefinite tense में आई विल ईट मैंगो, मैं आम खाऊंगा, और निगेटिव में क्या हो जाएगा, विल के जगह पर विल नॉट, जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है वोंट, तो बोलेंगे हम लोग आई वोंट ईट मैंगो, मैं आम नहीं खाऊंगा। यू विल ईट मैंगो, तुम आम खाओगे। यू वोंट ईट मैंगो, तुम आम नहीं खाओगे। इसी तरह से we eat mango, we won't eat mango, they eat mango, they don't eat, sorry they won't eat mango, boys will eat mango, boys won't eat mango, सबके साथ में बॉयज़, ही, रामू या शी, श्वेता के साथ में आम खाएंगे तो विल ईट मैंगो, आम नहीं खाएंगे तो वोंट ईट मैंगो हम लोग बोलेंगे। future continuous Tense में आ जाइए, यहाँ भी बहुत ही आसान है। मैं आम खाता रहूँगा, जस्ट लाइक आप कहते हैं मैं इस समय यात्रा कर रहा हूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, विल बी और आई एन जी फॉर्म, या विल बी के निगेटिव हो जाएगा ओन बी। तो I will be eating mango, मैं आम खाता रहूँगा या मैं आम खा रहा हूँगा। I won't be eating mango, मैं आम नहीं खा रहा हूँगा या मैं आम नहीं खाता रहूँगा। You will be eating mango, तुम आम खाते रहोगे या तुम आम खा रहे होगे। You won't be eating mango, तुम आम नहीं खा रहे होगे या तुम आम नहीं खाते रहोगे। इसी तरह से सबके साथ में we, they, boys, he, Ramu, she, Shweta, dog, it, जो भी आप लगाना चाहें, आम खा रहे होंगे या आम खाते रहेंगे, विल बी ईटिंग मैंगो, और निगेटिव में वोंट बी ईटिंग मैंगो हो जाएगा। Now come to the future perfect tense. I will have eaten mango, मैं आम खा चुका हूँगा या मैंने आम खा लिया होगा। यहाँ will have third form verb की लग रही है ईटन। निगेटिव में विल का निगेटिव आपका ओंट हो जाएगा, विल नॉट की शॉर्ट फॉर्म ओंट होती है। यहाँ पर आप बोलेंगे I won't have eaten mango, मैं आम नहीं खा चुका हूँगा। यानी सबके साथ में you, we, they, boys, he, Ramu, she, Shweta, dog, it, जो भी बोलना चाहते हैं आप, विल हैव ईटन खा चुके होंगे या खा लिए होंगे, और निगेटिव में वोंट हैव ईटन नहीं खा चुके होंगे या नहीं खा लिए होंगे।
Future perfect continuous tense, यहाँ पर सेम है, यहाँ पर भी टाइमिंग रहती है। अगर फ्यूचर कंटिन्यूअस और future perfect continuous tense में सारे जितने भी आपको Tenses बताए गए इसके पहले भी सब में कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस में यही अंतर होता है कि टाइम जुड़ जाता है। तो क्या हो जाएगा, अगर आपको बोलना होता मैं आम खा रहा हूँगा तो आप बोलते I will be eating mango, और अगर आपको बोलना है मैं कुछ समय से आम खा रहा हूँगा तो I will have been, यानी will be eating की जगह पर क्या हो जाएगा, will have been eating. तो I will have been eating mango for some time, मैं कुछ समय से आम खा रहा हूँगा। इसी तरह से सब के साथ में हो जाएगा you, we, they, boys, he, Ramu, she, Shweta, dog, it, सबके साथ खा रहे होंगे तो क्या हो जाएगा, will have been eating mango for some time, कुछ समय से आम खा रहा हूँगा, खा रहे होंगे। और निगेटिव में won't have been eating mango for some time, कुछ समय से आम नहीं खा रहे होंगे, खा नहीं रहा हूँगा। ठीक है, so that's all about the tenses. Thank you.